अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, आज मैं आप लोगों के लिए potato crepes की recipe लेकर आई हूँ। बहुत ही आसान recipe है और ये breakfast के लिए तो आइडियल recipe है। आप इसको जल्दी जल्दी से तैयार कर सकते हैं और बहुत आसानी से भी तैयार हो जाते हैं ये, और बहुत ही मज़ेदार बनते हैं ये। तो आपने क्या करना है, इस वीडियो को लास्ट तक ज़रूर देखना है।
अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें और साथ ही साथ बेल आइकन को क्लिक करना ना भूलें। इससे मेरे आने वाली हर वीडियो की नोटिफिकेशन आपको सबसे पहले मिलेगी। मेरी वीडियोस अच्छी लगे तो उसको लाइक करें और इसको शेयर भी ज़रूर करें।
तो चलिए ये वीडियो स्टार्ट करते हैं। इसके लिए मैंने लिया है एक ब्लेंडर जग, उसके अंदर हम ऐड करेंगे एक कप दूध। दूध ऐड करने के बाद दो अदद अंडे ऐड कर देंगे इसके अंदर। फिर मैं इसके अंदर ऐड करूँगी दो अदद aloo, बॉईल हुए हुए aloo हैं, इसको बस हाथों से इस तरह से तोड़ के ही मैं इसके अंदर ऐड कर दूँगी। तो बस इसके अंदर ऐड कर दिया। अब इसका हम इसको हम ब्लेंड कर लेंगे अच्छे से, इसका पेस्ट बना लेना है। तो ये देखिए इसका थिक सा पेस्ट बन गया है। अब इसको हम एक अलग बाउल में निकाल लेंगे। तो ये देखिए सारा मैंने मिक्सचर जो था अंडे का और पोटैटो का वो मैंने इसमें निकाल लिया है। अब इसके अंदर हम ऐड करेंगे आधा कप दूध और, क्योंकि बहुत ज़्यादा थिक था मिक्सचर, आप लोग देख लीजिएगा वो aloo के साइज़ पे डिपेंड करता है। अगर aloo आप छोटे साइज़ के लेंगे तो ये थोड़ा सा थिन होगा, तो आपको ज़्यादा दूध ऐड करने की ज़रूरत नहीं होगी। मेरे पास थोड़े बड़े साइज़ के aloo थे, इस वजह से मैं इसके अंदर दूध ऐड कर रही हूँ। तो मैं तकरीबन आधा कप दूध इसके अंदर ऐड कर दूँगी और इसको मिक्स कर लेंगे अच्छी तरीके से। दूध ऐड करने के बाद इसके अंदर मैं ऐड करूँगी लहसुन। लहसुन का पेस्ट है हाफ़ टी स्पून। इसके अलावा हमारे पास ज़ीरा पाउडर हाफ़ टी स्पून। फिर मैं इसमें ऐड करूँगी नमक half teaspoon, black pepper half teaspoon. और फिर मैं इसमें ऐड करूँगी रेड चिली फ्लेक्स है वन टीस्पून के बराबर, और रेड चिली पाउडर ऐड किया मैंने half teaspoon. Spice level आप लोग अपने हिसाब से भी रख सकते हैं, लेकिन ये नॉर्मल सी स्पाइस है, इतना ज़्यादा स्पाइसी नहीं बनेगा ये। तो बस इसको अच्छी तरीके से हम मिक्स कर लेंगे। जब ये स्पाइसेस अच्छे से मिक्स हो जाएंगे तब हम इसके अंदर ऐड करेंगे मैदा। तो मैं मैदा ऐड कर रही हूँ इसके अंदर सेवन टेबल स्पून के बराबर, और ये आधे कप से थोड़ा सा ज़्यादा है। और इसको मिक्स कर लेंगे मैदे को अच्छी तरीके से।
बेसिकली हमें इसके बनाने हैं पैनकेक्स और ये इसका जो मिक्सचर है पैनकेक्स की तरह जिस तरह से होता है उस तरह से होना चाहिए। अभी मुझे थोड़ा सा थिक लग रहा है, मैं थोड़ा सा पानी ऐड कर दूंगी इसके अंदर। आप लोग चाहें तो दूध भी ऐड कर सकते हैं, और अगर आप लोगों का ये थिक ना हो मिक्सचर तो नहीं ऐड करिएगा पानी। हरा धनिया भी इसके अंदर ऐड कर दिया थ्री टेबल स्पून के बराबर, और इसको बस मिक्स कर लेंगे। देखें इस तरह का मिक्सचर होना चाहिए इसका। उसके बाद हम क्या करेंगे, एक पैन के अंदर मैंने फ्राइंग पैन लिया, उसके अंदर थोड़ा सा ऑयल ऐड किया है और इसका जो मिक्सचर है हम इसको इसमें डाल देंगे। जिस तरह हम पैनकेक्स बनाते हैं उस तरह से, साइज़ आपके ऊपर डिपेंड करता है। मैं थोड़े से छोटे साइज़ के बना रही हूँ पैनकेक्स, और इसको आपने फैला देना है हल्के हाथ से, और ये लो मीडियम फ्लेम पे ही पकेंगे आहिस्ता आहिस्ता से, जिस तरह से पैनकेक्स वगैरह पकते हैं। तो जब एक तरफ अच्छे से कलर आ जाएगा तो इसको हम टर्न कर देंगे और दूसरी तरफ से भी पका लेंगे अच्छी तरीके से। और थोड़ा सा इसको प्रेस करते रहिएगा क्योंकि सेंटर से ये ना इसमें एयर सी आ जाती है तो ये सेंटर से पकता नहीं है, तो एक स्पून की मदद से आपने इसको प्रेस करते रहना है हल्का हल्का सा। तो ये देखिए दूसरी तरफ से भी अच्छे से पक गया है। अब इसको हम निकाल लेंगे और इसी तरह से मैं सारे क्रेप्स को तैयार कर लूँगी। तो ये देखिए सारे मैंने तैयार कर लिए हैं और इसको आप किसी भी सॉस के साथ सर्व कर सकते हैं, किसी भी चटनी के साथ सर्व कर सकते हैं। बहुत ही मज़ेदार लगते हैं। मैं इसको इस तरह से रोल करके सर्व कर रही हूँ। सुबह आप ब्रेकफास्ट में बना सकते हैं इसको, चाहें तो शाम के नाश्ते पे भी बना सकते हैं। शाम को चाय पे अगर आपको कुछ नमकीन खाने का दिल चाह रहा है तब भी आप इसको तैयार कर सकते हैं और अपने बच्चों को लंच में भी दे सकते हैं। बहुत ज़्यादा सॉफ्ट बनते हैं ये और बहुत ही मज़ेदार बनते हैं। इसका काफ़ी डिफरेंट सा फ्लेवर है, तो एक बार ज़रूर इसको ट्राई कीजिएगा ताकि आपको अंदाज़ा होगा कि ये कितने अच्छे और मज़ेदार से तैयार हो जाते हैं। तो ये देखिए कितने सॉफ्ट हैं ये, जिस तरह से आलू के पराठे होते हैं उसी तरह से बनते हैं ये। इनका टेस्ट काफ़ी सिमिलर है उनसे और बहुत सॉफ्ट थे ये, बहुत ही मज़ेदार बने थे। I hope आप लोगों को ये रेसिपी अच्छी लगी हो। बहुत छोटी सी रेसिपी थी, ट्राई ज़रूर कीजिएगा और अपना फीडबैक ज़रूर दीजिएगा। सो व्यूअर्स, अगर आप लोगों को मेरी रेसिपीज़ अच्छी लगती हैं तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें, लाइक करें, कमेंट ज़रूर किया करें, शेयर भी ज़रूर किया करें अपने फ्रेंड्स के साथ, फैमिली के साथ। तो मुझे अपनी दुआ में याद रखिएगा। अल्लाह हाफ़िज़।